Hi guys, welcome back to my channel. Guys आज बहुत ही interesting वीडियो है आपके लिए, पूरे वीडियो में बने रहिए। बहुत सारी चीज़ें बताने वाली हूँ। Goa में है ये चर्च, इनकी डेड बॉडी को अभी तक क्यों रखा गया, 400 से भी अधिक साल हो गए हैं। इनका एक हाथ रोम में क्यों रखा गया, छोटी छोटी बहुत ही interesting story है, पूरी चीज़ें बताने वाली हूँ। गाइस मैंने भी इसके बारे में बहुत ही स्टडी किया, हमने बचपन में तो पढ़ा था बट बहुत चीज़ें याद नहीं थी, और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने पता की और आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। काफ़ी फेमस जगह है और ये World Heritage में one of one of World Heritage है ये Goa में। आप जानते हैं Goa में लगभग सत्रह चर्च बनाए गए थे उस टाइम पे, और अभी उनमें से एक ये चर्च भी है जिसे World Heritage कहा गया। लास्ट वीडियो में मैंने ऑलरेडी आपके साथ एक चर्च के बारे में बताया है, तो उसके बारे में भी डिटेल बताई थी आपको। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल में जाकर वो भी वीडियो देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। गाइस हमारी ये सारी चीज़ें हमारी हिस्ट्री से भी रिलेटेड है, रिलीजियस होने के साथ हिस्टोरिकल प्लेस भी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस ये देखिए फटाफट हम अंदर आए हैं। उस चर्च से जो लास्ट वीडियो हमने डाला था वहाँ से वॉकेबल डिस्टेंस था, हम लोगों से पूछते पूछते आ गए थे। तीन गेट थे तो थोड़ा कंफ्यूजिंग था, कहीं कहीं रश ज़्यादा था, कहीं कम था, तो हम पता नहीं, वैसे तो दो छोटे और एक बड़ा गेट है, पर पता नहीं हमने कौन से गेट से एंटर की, शायद हमने बड़े गेट से एंटर की, क्योंकि जैसे ही एंटर किया बहुत बड़ा ग्राउंड था और थोड़ा अंदर जाते साथ थोड़ा रश दिखा, लाइन दिखी, तो शायद हमने मेन गेट से एंटर की। तो आप देख सकते हैं सामने मैं चारों तरफ से आपको कैमरा घुमाकर दिखा रही हूँ कि किस तरह से है चर्च के अंदर का जो परिसर है, जगह है जहाँ पे चर्च बनाया है, किस तरह का दिखता है चर्च बाहर से, वो सारी चीज़ें आपको मैं कैमरा घुमाकर दिखा रही हूँ। तो चलिए जानते हैं फटाफट से थोड़ा सा इसके बारे में। गाइस आज हम आए हैं Basilica of Bom Jesus Church, जिसे सेंट जेवियर चर्च भी कहा जाता है। यहाँ पे एक डेड बॉडी रखी हुई है जो जीसस की है। डेड बॉडी भी आपको आगे दिखाती हूँ। मरने के बाद डेड बॉडी को ऐसा का ऐसा रखा है, क्यों रखा है, तो गाइस वो सभी छोटी छोटी बातें आगे बताऊंगी। 10 साल में एवरी टेन इयर्स में, जो कि 2024 में वो 10 साल कंप्लीट होने वाले हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि 2024 में साक्षात दर्शन करना चाहते हैं तो आप 2024 में दिसंबर के महीने में आप Goa विजिट करके साक्षात दर्शन कर सकते हैं। तो गाइस देखिए मैं अंदर आ गई हूँ, अंदर आपको दिखा रही हूँ किस तरह से फ़ोटोज़ लगी हुई है जीसस की, उनके हाथ, उनकी बॉडी की फ़ोटो लगी हुई है, ये देखिए। और आगे जाते हैं तो आप साक्षात दर्शन भी कर सकते हैं। तो हर 10 साल में 45 दिन के लिए इन्हें नीचे लाया जाता है। अभी तो काफ़ी ऊपर रखा गया है, सिल्वर के बॉक्स में, मतलब चांदी के बॉक्स में उनको रखा गया है कवर करके। आप सिर्फ दूर से दर्शन कर सकते हैं, लेकिन 2024 में फाइनली वो समय आ गया है कि आप फोर्टी 45 डेज के लिए उन्हें नीचे लाया जाएगा, तो आप साक्षात दर्शन वहाँ पर जाकर कर सकते हैं। एक्चुअली गाइज फादर की जो डेड बॉडी है वो काफ़ी पुरानी, अराउंड 462 इयर्स अप्रॉक्स हो चुके हैं उनकी बॉडी को रखे हुए। ये चर्च ओल्ड Goa में है। गाइस जब ये ओल्ड Goa एक्चुअली पुराने ज़माने में राजधानी हुआ करता था पोर्तुगीज लोगों के लिए, और पंद्रह से 1510 से लेकर 1961 तक राज किया उन लोगों ने, पोर्तुगीज ने Goa में। टोटल 17 चर्च बनाए, उसमें से सबसे फेमस चर्च ये ही है। और अब क्वेश्चन आता है कि इतना फेमस क्यों है, तो आपको जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ डेड बॉडी रखी हुई है, और वो डेड बॉडी की सबसे खास बात यह है कि जब हम डेड बॉडी को ज़मीन के अंदर रखते हैं उसके कुछ दिनों बाद ही लोगों की डेड बॉडी गल जाती है और वो कंकाल बन जाती है, बट इनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आप खुद साक्षात देख सकते हैं कि इनकी डेड बॉडी आज भी वैसी ही है, बस इधर उधर करने से उनकी डेड बॉडी डैमेज हुई है। इधर उधर क्यों किया वो भी आगे बताती हूँ आपको। तो गाइस हमने उनके दर्शन किए, दर्शन करने के बाद एक म्यूजियम था, ऊपर रास्ता था, उसका कुछ तो बिल्कुल थोड़ा चार्जेस था, वो हमने पे किया और अंदर आ गए। और यहाँ पे उनकी पूरी जीवन शैली को, जीवन में उनके मतलब कौन-कौन से फेज आए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे पेंटिंग के थ्रू दिखाई गई है। और इतना ही नहीं, कुछ अच्छी अच्छी मूर्तियां भी हैं, आगे मैं आपको दिखाती हूँ, तो वीडियो भी देखते रहिए और मेरी बातें भी सुनते रहिए। तो गाइज ये एक्चुअली ये था कि साधारण व्यक्ति की लाश 8 दिन में सड़ कर कंकाल बन जाती है, लेकिन एक छोटी सी स्टोरी है इनके पीछे, वो फटाफट बताती हूँ मैं। पंद्रहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में जब पोर्तुगीज लोग Goa में आए थे, वो अपने साथ एक नया धर्म लाए जिसे क्रिश्चियन बोलते हैं, जो कि Goa में नहीं था या बहुत थोड़ा कम था। हिंदू और इस्लाम ज़्यादा थे उस वक्त। 10 साल तक अपने धर्म का प्रचार किया। एक बार तो ऐसा हुआ कि सेंट जेवियर को दूसरी जगह भेजेंगे, ऐसी बात हुई। जब ये Goa से निकलकर चाइना जा रहे थे, रास्ते में बीमार पड़ गए और उनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के पहले ही वो अपने शिष्यों को बता के रखे थे कि उनका जो मृत शरीर है वो Goa में दफनाया जाए। गाइस एक्चुअली मैंने कई स्टोरी पढ़ी, कई जगह आ, सुना, वीडियो देखे, स्टोरी पढ़ी, तो थोड़ी थोड़ी माइनर डिफरेंस था स्टोरी में। अगर मुझसे कुछ गलती हो गई होगी तो माफ़ करिएगा, लेकिन मेरे को जो सही लगा वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो गाइस 3 दिसंबर 1552 में उनकी उनकी मृत्यु हो गई और उसके बाद उन्हें शायद चाइना में दफनाया गया था। कुछ लोग बोलते हैं कि Goa में दफनाया गया था, फिर से वापस उनको निकाल गया, और कुछ लोग बोलते हैं कि उन्हें रोम में दफनाया गया था। तो गाइज मैंने जो रीड आउट किया उसके अकॉर्डिंग उन्हें चाइना में उन्हें दफनाया गया था, लेकिन उसके बाद कुछ दिनों बाद, मतलब कुछ सालों बाद वापस से रोम के लोग आए और उनकी डेड बॉडी को निकाले। लेकिन जब उन्होंने निकाला उन्हें वापस से, तो देखा उनकी डेड बॉडी बिल्कुल फ्रेश थी। तुरंत आदमी को जब दफनाया जाता है मृत्यु के बाद बिल्कुल वैसी ही लग रही थी। तो ऐसा उनके साथ एक बार नहीं, 3 बार लगभग हुआ। उनकी बॉडी को निकाला, दफनाया, निकाला, दफनाया और फाइनली इस चर्च में उन्हें रखा गया। क्योंकि गाइस साधारण इंसान की डेड बॉडी नहीं थी, ये तो कोई महात्मा ही थे जिनकी डेड बॉडी यहाँ पर अभी भी आप देख सकते हैं। और गाइज इतना ही नहीं, नॉर्मली जो ममी वगैरह फॉरेन्स वगैरह में रखे जाते हैं उसमें बहुत सारे लेप लगाए जाते हैं, केमिकल्स लगाया जाता है, कपड़े से लपेट के रखा जाता है। तो गाइज आप खुद देख सकते हैं आगे कि उनकी बॉडी को बिल्कुल भी लपेट के नहीं रखा गया है। और वहाँ के जो भी गाइड थे उन्होंने बताया कि ना ही कोई केमिकल लगाया गया है, ना ही कोई ब्लड, पानी, कुछ भी नहीं है वहाँ पर, सिर्फ उनकी बॉडी है और आज भी फ्रेश है। तो गाइस डैमेज कैसे हुई थी, मैंने कुछ वीडियो में मैंने देखा तो उसमें ये पता चला कि डैमेज हुई थी एक्चुअली उनको दो से तीन तीन बार निकाला दफनाया, निकाला दफनाया, इसकी वजह से उनकी बॉडी थोड़ी डैमेज हो गई है। और इतना ही नहीं, कुछ लोग उन्होंने घुटने का मांस निकाल लिया था, कुछ लोगों ने पैर के मांस निकाल लिया था, इस टाइप की कुछ कुछ चीज़ें हुई हैं। उतना डिटेल तो मुझे नहीं पता है, इसलिए उनकी बॉडी जो थोड़ी डैमेज लगती है। पर गाइज आपको पता है उनका आज भी जो दाहिना हाथ है, मतलब राइट हैंड है, वो यहाँ पे नहीं है। तो गाइस दो मिनट में मैं आपकी अ, अपनी बातें थोड़ी साइड में रख के आपको बताती हूँ कि हम चर्च के थोड़ा बैक साइड आ गए हैं। चल चल कर पूरा हमने दर्शन किया, दर्शन करने के बाद हम म्यूजियम गए, म्यूजियम के बाद हम नीचे आ गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें बिक रही थी, मतलब माले वगैरह। और इतना ही नहीं है, यहाँ पे एक शो भी होता है जिसमें जीसस के बारे में बताया जाता है। वो शो तो हम मिस कर दिए थे, हमें टाइम पे न-, हम टाइम पे नहीं पहुँचे थे इसकी वजह से। और उसके बाद आप देख सकते हैं सामने कितनी अच्छी सी झांकी जैसा है, यहाँ पे भी जीसस का पूरा एक्सप्लेनेशन किया है वो है, तो वो भी आप सामने देख सकते हैं। इसके बाद हम बाहर जाएंगे, बाहर जाने के बाद और भी बहुत सारी बातें बता, बताना है मुझे। तो फटाफट से आपको ये बता रही थी कि एक हाथ उनका जो दाहिना हाथ है जिससे वो आशीर्वाद वगैरह देते थे, वो बच्चों से बहुत प्यार करते थे, काफ़ी, अ, अच्छे काम भी उन्होंने किए हैं। और आशीर्वाद देने वाला जो हाथ है वो अभी इनकी डेड बॉडी के साथ नहीं है, वो रोम में रखा हुआ है। और ऐसी, ऐसा सुनने में आता है, मुझे, मैंने ऐसा सुना है कि हर साल तीन दिसंबर को वो हाथ लाया जाता है और डेड बॉडी के पास रखा जाता है। तो गाइज आज भी कन्फेशन के लिए यहाँ पे एक स्पेस है, कन्फेशन करने के लिए मतलब माफ़ी मांगने के लिए एक स्पेस है जहाँ पे बीच में बाद फादर खड़े होते हैं और आजू बाजू ऐसा, अ, जैसे कोर्ट में जगह रहती है, मतलब जो गुनाह करते हैं उनके खड़े होने के लिए वैसी जगह भी बनाई है और बीच में फादर खड़े होते हैं। तो आज भी लोग यहाँ पे माफ़ी मांगने, क्षमा याचना करने फादर के सामने आते हैं। और हाँ गाइस, जो चर्च में जो भी आपने कार्विंग देखी, वुड कार्विंग, वो सब गोल्ड प्लेटेड है। गोल्ड को ऐसा यहाँ पे हमें गाइड ने बताया कि गोल्ड को पिघलाकर यहाँ पे वुड कार्विंग के ऊपर गोल्ड चढ़ाया गया है। तो यहाँ पे जितने भी पिलर्स थे वो सब गोल्ड, गोल्ड प्लेटेड थे। और गाइस पूरे चर्च को बनाने में दो तरह के पत्थर लगे हैं, एक तो बासाल्ट बोलते हैं वो है, एक, एक लेटराइट है। बासाल्ट जो है वो मुंबई, उस समय पोर्त-, पोर्तुगीज ने मुंबई से लाया था, उस समय मुंबई में कुछ सालों तक उन्होंने ला-, राज किया था, तो वहाँ से लेके आए थे वो। और गाइस वो चर्च अभी फिर से आप यहाँ पे मैं पॉज करती हूँ अपनी स्टोरी और देख रहे हैं आप सामने एक और चर्च है, हम उसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं। काफ़ी कड़क धूप है, तो गाइस Goa में अगर जाते हैं तो भी मेक श्योर कि आप हैट या कैट, हैट या कैट नहीं, हैट या कैप कैरी करें।
क्योंकि बहुत ही ज़्यादा धूप होती है। और शुक्रवार के दिन जो एक, एक मेन म्यूजियम था वो वहाँ पर बंद था, तो कि, तो फिर आप अवॉइड करिए, फ्राइडे के दिन वहाँ पे विजिट नहीं करिए। यहाँ पे हम आगे तक गए और वहाँ पे आगे लिखा हुआ था कि आज बंद है। ये देखिए आपको पास से दिखाती हूँ मैं। और गाइज उसके बाद एक और बड़ा चर्च है। और गाइज यह बॉलीवुड की शूटिंग के लिए काफ़ी फेमस है, बहुत सारी अमर अकबर एंथोनी गाइज वो साइड में म्यूजियम था। और उसके बाद हम अंदर चर्च आ गए। ये चर्च अभी लोगों के घूमने के लिए रखा गया, एक्चुअली प्रेयर यहाँ पे नहीं होती है, कुछ लोगों ने बताया। तो आप देख सकते हैं थोड़ा बंद बंद सा, लेकिन जो पिक्चरों में जो शूटिंग होती है वो यहीं यहाँ पे भी होती है। अमर अकबर एंथोनी की शूटिंग बताया उन्होंने, और रितेश देशमुख की भी बहुत सारी मूवी की यहाँ शूटिंग हुई है, ऐसा बहुत सारी चीज़ें बताई उन्होंने। तो आप देख सकते हैं आजू बाजू कितना अच्छा परिसर है। तो मैं आपको पूरा वन बाय वन दिखाती हूँ चर्च भी, और साथ साथ कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी बताती हूँ। गाइज ये वास्को डी गामा के गवर्नर ने ये चर्च बनवाया था। इटालियन रोमन आर्किटेक्चर कहते हैं। हिंदी मराठी मूवी के लिए तो जैसे कि मैं बताया काफ़ी फेमस जगह है, बहुत सारी मूवीज़ की यहाँ पे शूटिंग होती है और एशिया का लार्जेस्ट चर्च इसे ही माना जाता है। गाइस अभी तक मुझे लगता था कि Goa में तो बीचेस हैं, Goa में ऐसा स्पेशल क्या है जो लोग इतना ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं Goa जाने के लिए। तो गाइस वहाँ जाने के बाद मुझे पता चला कि ओनली बीचेस ही नहीं, ये मेन कारण है कि वहाँ पे बहुत सारे World Heritage डिक्लेयर किए हैं गवर्नमेंट ने। तो वो देखने के लिए सिर्फ इंडिया के लोग ही Goa विजिट नहीं करते, बल्कि दूर दूर से फॉरेनर्स भी Goa में आते हैं। और इस चर्च में तो स्पेशल आपको बता ही दी बात क्या है, तो सारे फॉरेनर्स भी ये चमत्कार देखने के लिए यहाँ आते हैं कि अभी भी उनके नेल्स कैसे बढ़ रहे हैं, उनकी डेड बॉडी सही में रखी गई है, कैसे रखी गई है, कहाँ रखी गई है। तो दूर दूर से लोग आते हैं, इसलिए Goa में फॉरेनर्स की भी क्राउड बहुत ज़्यादा रहती है। इवन जब हम भी गए थे चर्च में तो आपको दिखाया कुछ इनिशियल में बहुत सारे फॉरेनर्स खड़े थे। और जब हम इस चर्च में जहाँ पे मैं प्रेजेंट में आपको दिखा रही हूँ, ये जो गाइस आपको सामने दिख रहा है, पहले ज़माने में क्या था, माइक वगैरह नहीं होता था, तो यहाँ पे स्तंभ बने हुए थे, उसके ऊपर लोग बैठकर अपनी बातें बोलते थे ताकि सारे लोग सुन सकें। तो इस टाइप के पिलर बने हुए हैं जहाँ पर मेन जो फादर होते थे वो खड़े होकर या फिर बैठकर उसके ऊपर अपनी बातों को बोला करते थे। तो गाइज़ ये बता रही थी कि इसकी वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश रहता है, इसलिए शायद Goa थोड़ा कॉस्टली भी है। अगर आप स्टे लेते हैं तो होटल्स वगैरह थोड़े महंगे हैं। और एशिया का लार्जेस्ट चर्च इसे माना गया है। और गाइज़ इतना ही नहीं, ये चर्च में अगर आप जाते हैं तो कैंडल्स भी जला सकते हैं, फ्लावर्स भी चढ़ा सकते हैं। और गाइज़ ये देखिए जगह जगह पे, ये देखिए गाइज़ एक म्यूजियम भी था, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी पुरानी तोप वगैरह रखी हुई है। ये देखिए काफ़ी नीट एंड क्लीन है और बहुत बड़ा ग्राउंड भी है आगे, वो भी आपको दिखाती हूँ। बड़े ग्राउंड में शायद शूटिंग वगैरह होती है। और गाइस एक स्पेशल जगह वो भी है जो यहाँ पे गाइस वो डेड बॉडी को नीचे लाया जाता है और रखा जाता है। और गाइस काफ़ी बड़ा परिसर है, काफ़ी चलना पड़ता है। और गाइस धूप बहुत कड़क होती है तो कैप जरूर कैरी करें। तो गाइस आपको दिखा रही हूँ मैं चारों तरफ से एक बार घुमा कर कि किस तरह से काफ़ी वॉकेबल डिस्टेंस है, काफ़ी जगह दूर दूर तक जाना पड़ता है। मतलब बहुत भी बड़ा नहीं है बट हाँ अच्छा खासा बड़ा है। तो गाइज़ यहाँ पे हम चर्च में अंदर एक और चर्च में आ गए हैं। वन बाय वन मैंने सब चर्च के आपको दर्शन पास से कराए हैं। उसमें से एक चर्च में ऐसा था कि शॉर्ट्स अलाउ नहीं थे। गाइज़ अगर आप नॉर्मल ड्रेस पहने हैं, काफ़ी शॉर्ट नहीं पहने तो आपको अंदर जाने दिया जाएगा, लेकिन अगर आप शॉर्ट्स पहने हैं तो वहाँ पे अंदर जाना अलाउ नहीं था। तो मेक श्योर कि आप थोड़ी लॉन्ग ड्रेस पहन के जाएं, तभी आपको अंदर सारे चर्च में जाने को मिलेगा। तो गाइज़ आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पे कीप साइलेंस लिखा हुआ है। गाइज़ ये ये चर्च में अभी भी प्रेयर्स वगैरह होती हैं टाइम टू टाइम। और ये देखिए गाइज़ सामने आप देख सकते हैं सिटिंग जैसा बना हुआ है, वहाँ पर ऐसा हमें गाइड ने बताया कि बैठकर या लोग अपनी बातें बोलते थे पहले ज़माने में, क्योंकि माइक वगैरह नहीं हुआ करते थे। पर अभी तो गाइस देख सकते हैं आप माइक भी लगा हुआ है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं कितना मस्त चर्च है, प्रेयर कर सकते हैं, कितना सुकून मिलता है जब सब लोग शांति से एक साथ प्रेयर करते हैं। गाइस ये देखिए गाइस पास से दिखा रही हूँ, देखिए गाइस गोल्ड प्लेटेड है, कितना सुंदर लग रहा है। और गाइस मैं आपको जैसे कि बताया कि बॉडी को बाहर लाकर 45 डेज रखा जाता है। और गाइस जो मेन जो पेटी के दर्शन है वो दर्शन मैंने प्रॉपर आपको नहीं करा पाई, क्योंकि वहाँ पर अंदर कैमरा अलाउ नहीं था लास्ट में। और मैंने मेरे थंबनेल में वो एकदम अच्छे से दिखाया, इवन वीडियो के स्टार्टिंग में भी फ़ोटोज़ आपको पास से दिखाई है किस किस तरह की फ़ोटोज़ है उनकी। और गाइस किस तरह की पेटी में रखा गया उसकी फ़ोटो ली थी मैंने वहाँ पे वीडियो, क्योंकि अलाउ नहीं था, वो फ़ोटो भी मैं आपको लास्ट वीडियो में दिखाती हूँ। अभी तो फ़िलहाल गाइस मैं आपको चर्च पास से अच्छे से दिखा रही हूँ।
गाइस ये देखिए, ये मेन चर्च था जहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग बिल्कुल भी अलाउड नहीं थी। आपने देखा हाथ दिखा रहे थे, वीडियो रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं था। और यहाँ देख सकते हैं स्तंभ में कितनी सुंदर सुंदर एंजल्स बनी हुई है। ये देखिए गाइस कितने अच्छे से पूरा गोल्ड से कवर किया है। ये देखिए आपको पास से भी दिखाया मैंने। और ये देखिए गाइस ये मेन चर्च है, ऊपर जो पेटी दिख रही है यहीं पर उनको रखा गया है, सिल्वर की पेटी है ये। ये देखिए गाइस। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में खूब सारी इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करिए। Thank you, keep watching, keep supporting.